hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Dekho tech Hindi पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमसे बातें करेंगे कि flipkart पर कोई भी सामान आपके घर तक आया है तो आप किस तरह से उसको यहाँ पे एक्सचेंज या रिटर्न कैसे करते हैं, हम इसी के बारे में आपसे बातें करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, फटाफट हम इस वीडियो को कर लेता हूँ शुरू और समझ लेते हैं ना कैसे कैसे क्या करना है। तो सबसे पहले दोस्तों, हमें यहाँ पे क्या करना होगा, आइए एक एक करके सारी कुछ बातें बताता हूँ, लेकिन वीडियो अच्छी लगेगी ना तो सपोर्ट जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, flipkart एप्लीकेशन को ना यहाँ पर ओपन करने वाले हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने flipkart एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन कर लिया है, ठीक है ना। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा अकाउंट का, चौथे नंबर पे एक ऑप्शन है अकाउंट का, हमें अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद बहुत सारे ऑप्शन हमारे सामने इस तरह से दिखाई देंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हो, ठीक है। हमें क्या करना है, यहाँ पर ऑर्डर्स में जाना है। ऑर्डर्स में जाने के बाद बहुत सारे ऑप्शन हमारे सामने फिर से आ जाएंगे, जैसा आप देख पा रहे हो। बहुत सारे ऐसे सामान होते हैं जो, जो आप इसको मतलब यहाँ पर रिटर्न नहीं कर सकते हो, रिप्लेस, रिप्लेस ही कर सकते हो, रिटर्न नहीं कर सकते हो, लेकिन मैं उसका भी सोल्यूशन बताऊंगा, ठीक है। जैसे देखिए दोस्तों, सारा कुछ कन्फ्यूजन आपका क्लियर भी करना चाहूँगा। एक सामान है, मुझे 10 सितंबर को रिसीव हुआ है जो flipkart से, और यहाँ पे नीचे रिटर्न का ऑप्शन नहीं है, ठीक है ना। तो इसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूँ, आप यहाँ पर जाके चेक कर लीजिएगा, चैनल पर आ चुकी है, ठीक है। और यहाँ पर ना हमें क्या करना है, ऐसे हम बैक आ जाएंगे, ठीक है। और हमें जो सामान, जैसे मान लीजिए कोई सामान आपके घर आता है ना, तो एक दो दिन में आप क्लियर कर लीजिए रिटर्न करना है कि नहीं करना है, क्योंकि डेट उसका ख़त्म हो जाता है। यहाँ पर एक मुझे टी शर्ट रिसीव हुआ है, देख सकते हैं, जो यहाँ पर आ, मैं यहाँ पे इसको मुझे रिटर्न करना है और इसकी पॉलिसी 21 तारीख तक है, 21 सितंबर तक हम इसे रिटर्न कर सकते हैं। तो यहाँ पर आ, सबसे पहले रिटर्न का ऑप्शन आ रहा है, रिटर्न पे हमें क्लिक करना है, ठीक है। बहुत सारे भाइयों बहनों का यहाँ पर केवल रिप्लेस का आइटम ऑप्शन आ रहा है, बता रहे हैं क्यों आ रहा है और क्या इसका सोल्यूशन है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो ऑप्शन चूज कर रहे हो आप ना, इसे पे गड़बड़ी कर दे रहे हो। जो भी ऑप्शन चूज करिए, ऐसा ऑप्शन चूज करिए कि जो सेलर है उसको लगे कि हाँ हमारा सामान उनके लायक नहीं, मुझे रिटर्न नहीं लेना है या एक्सचेंज ही करना, जो भी है। यदि आप एक्सचेंज करना चाह रहे हो, टूटा फूटा मतलब या कटा फटा सामान मिल गया, तो आपको जो इशू है, जो रीजन है, जैसे receive wrong item, receive broken, मान लीजिए मेरा फटा है तो ब्रोकन वाले पे ले लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए मोर डिटेल है, इस पर क्लिक कर लेंगे, कमेंट में लिख देंगे नॉट बेस्ट, कुछ भी जो आपका रीजन हो लिख लीजिएगा, कंटिन्यू कर देंगे। और कंटिन्यू करने के बाद देखिए यहाँ पे रिफंड का ऑप्शन हमारे में आ जा रहा है। केवल आप में रिप्लेस आता है ना, तो आप यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन जो भी है उसको चूज जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे यहीं पे दिक्कत होती है, यहाँ पे जो ऑप्शन आप चूज करते हो, ऐसा ऑप्शन चूज करिए कि वहाँ पे उनको लगे कि हाँ ये सामान वापस करना तो रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। और यदि आप यहाँ पे एक्सचेंज ही चाहते हो तो आप जो भी कमी है देकर एक्सचेंज कर सकते हो। जैसे मान लीजिए मुझे ब्रोकन मेरा है प्रोडक्ट, मैं यहाँ पे क्लिक करता, नॉट बेस्ट कर देता इस बार, ठीक है।
तो मैंने नॉट बेस्ट कर दिया और कंटिन्यू कर दिया। बहुत लोगों में ये समस्या आती है ना कि केवल रिफंड होता है, रिप्लेसमेंट का नहीं होता है। तो आपको क्या करना चाहिए, इसका रिफंड लेके नया ऑर्डर कर लेना चाहिए, ठीक है ना। बस यहाँ पे आपका एड्रेस दिख जाएगा, इसी एड्रेस पे डिलीवरी बॉय आएगा, आपका सामान लेगा, आप कंटिन्यू कर दीजिए, बस आपका काम हो गया, सबमिट कर दीजिए। रिक्वेस्ट बढ़ जाएगा और आपका रिफंड जो है पैसा है वह इसी खाते में आ जाएगा जिस खाते से आपने पेमेंट किया था। और यदि आपने कैश ऑन डिलीवरी ऑर्डर किया था तो जहाँ पे रिफंड का ऑप्शन था वहीं बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन होगा, बैंक अकाउंट ऐड कर दीजिएगा। जैसे आप बैंक अकाउंट ऐड कर देंगे ना तो उसी खाते में पैसा चला जाएगा। ये कुछ ऑप्शन होता है रिटर्न का और रिफंड का जो मैंने आपको समझाने का प्रयास किया, और मैं उम्मीद करूँगा वीडियो को बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलेंगे हम किसी नई वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए मेरे प्यारे मित्र आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।